नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं Public Vaani। मैं लेकर आ गया हूं हिमाचल चुनाव का Exit poll. क्या होगा इस बार हिमाचल में? क्या हिमाचल में रिवाज बरकरार रहेगा या फिर इस बार रिवाज टूट जाएगा? चलिए हम आपको बताएंगे इस बार के Exit poll में। लेकिन ये रिवाज आखिर है क्या? दरअसल रिवाज ये है हिमाचल प्रदेश में कि पिछले सैंतीस सालों से वहां पर हर बार जो है वो सरकार बदलती रही है। तो क्या इस बार भी हिमाचल प्रदेश में सरकार बदल जाएगी? क्या BJP के बदले इस बार Congress की सरकार वहां पर बन जाएगी या, या फिर BJP वहां पर दोबारा सत्ता ले पाएगी? तो चलिए जानते हैं Exit poll के आंकड़ों से। जैसे कि गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह के लिए प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है, उसी प्रकार हिमाचल प्रदेश में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी हुई है। तो आखिर हिमाचल प्रदेश में इस बार क्या होगा, चलिए हम आपको बता देते हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में कुल जो है विधानसभा की सीटें हैं वो अड़सठ विधानसभा की सीटें हैं और अगर यहाँ पर सरकार बनानी है और बहुमत के लिए जो आंकड़ा है यहाँ पर वो है पैंतीस सीटों का। पिछले पिछले बार के चुनाव परिणाम की अगर यहाँ पर बात करें तो BJP को मिली थी कुल चौवालीस सीटें और Congress को मिली थी इक्कीस सीटें और अन्य के खाते पे यहाँ पर तीन सीटें गई थी। तो चलिए Exit poll के आंकड़े बताने से पहले हम आपको बता दें कि हमने ये Exit poll जो है वो किस आधार पर निकाला है। दरअसल हमने Exit poll जो है तमाम न्यूज़ चैनलों के Opinion पोल्स और उसके बाद जो तमाम न्यूज़ चैनलों के जो ग्राउंड रिपोर्टिंग है उसके आधार पर हमने ये तय किया है कि वहाँ पर गुजरात हिमाचल प्रदेश में जो है वो क्या इस बार के परिणाम आ सकते हैं। हमने अलग अलग जो है जातिगत समीकरण को भी देखने की कोशिश की है कि आखिर हिमाचल प्रदेश में इस बार जो है वो किसकी सरकार बन सकती है। तो चलिए चलते हैं कि आखिर Exit poll के आंकड़े यानी हमारे अनुमान के आंकड़े क्या कहते हैं हिमाचल प्रदेश को लेकर। जब आप 8 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश के नतीजे देख रहे होंगे तो आपको गुजरात चुनाव से ज़्यादा जो दिलचस्प नतीजे वहां पर देखने के लिए मिलेंगे वो हिमाचल प्रदेश के देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि हिमाचल प्रदेश एक छोटा राज्य है और यहाँ पर कुछ सीटों से ही जो है वो अंतर रह सकता है दोनों ही इस चुनाव में, क्योंकि यहाँ पर जो है वो भारी टक्कर देखने को मिल रही है BJP और Congress के बीच और यहाँ पर जो है कुछ वोटों से जो है अलग अलग सीटों का जो है वो नतीजे जो है वो तय हो सकते हैं। इसलिए इस बार जो है हिमाचल चुनाव का जो परिणाम है वो बेहद ही दिलचस्प होने वाला है। इसलिए आठ दिसंबर को आप टीवी स्क्रीन पर अपनी नज़रें जो है वो बनाए रखिएगा, क्योंकि हिमाचल चुनाव का जो परिणाम है बहुत ही रोमांचकारी होने वाला है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि आखिर हमारे अनुमान के अनुसार यानी वहाँ के Exit poll में आखिर जो है किसकी सरकार बन सकती है। दरअसल मेरे अनुसार जो है हिमाचल प्रदेश में इस बार BJP को वहां पर बत्तीस से छत्तीस सीटें मिल सकती है, Congress को चौंतीस से अड़तीस सीटें मिल सकती है। और इस बार हिमाचल प्रदेश में पहले आम आदमी पार्टी भी बहुत ही जोर शोर से चुनाव लड़ने के लिए गई थी, लेकिन हिमाचल प्रदेश में बाद में उन्होंने जो है हिमाचल प्रदेश से अपना पूरा ध्यान जो है वो हटाकर गुजरात में कर लिया और गुजरात में इस बार जो है आम आदमी पार्टी जोर शोर से चुनाव लड़ रही थी और हिमाचल प्रदेश को उन्होंने छोड़ दिया था। लेकिन आम आदमी पार्टी जो है यहाँ पर क्या कर सकती है? आम आदमी पार्टी को यहाँ पर जीरो से दो सीटें जो है वो मिलने की संभावना है और अन्य के खाते में जीरो से दो सीटें जो है वो जा सकती है। यानी इस बार जो है हिमाचल प्रदेश में Congress जो है अपनी सरकार बना सकती है। और मेरे अनुमान के अनुसार जो है हिमाचल प्रदेश में Congress जो है वो लीड कर रही है, चौंतीस से अड़तीस सीटें जो है वो मिल सकती है। वहीं BJP को बत्तीस से छत्तीस सीटों के बीच जो है वो मिल सकती है। हम एक बार आपको फिर से ध्यान दिला दें कि हिमाचल प्रदेश में कुल जो है अड़सठ विधानसभा की सीटें हैं और बहुमत के लिए पैंतीस के आंकड़े चाहिए। तो यहाँ पर जो है इस बार हिमाचल प्रदेश में दोनों पार्टियों के बीच, BJP और Congress के बीच जो है वो चार सीटों का अंतर रह सकता है मेरे अनुसार से। और अगर इन चार सीटों का अंतर रहा तो यह यहाँ पर जो चुनाव होगा वह बेहद ही दिलचस्प होगा, बेहद ही टक्कर वाला होगा और किस पार्टी को जो है वो बहुमत मिल जा मिल सकता है या नहीं मिलेगा ये कहना बहुत दिलचस्प होगा। लेकिन मेरे अनुसार से यहाँ पर जो है इस बार बहुमत का जो आंकड़ा है वो Congress हिमाचल प्रदेश में छू सकती है।
हिमाचल चुनाव के हमारे इस Exit poll पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको हमारा video पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।